हमारा नेक्स्ट टॉपिक है poisonapparatus. जितने भी पॉइजनस स्नेक होते हैं उनके हेड पे poisonapparatus प्रेजेंट होता है और उसमें चार चीज़ें होती हैं। एक पेयर पॉइजन ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, पॉइजन डक्ट्स होती हैं, फैंग्स होते हैं और कुछ मसल्स होती हैं। सबसे पहले पॉइजन ग्लैंड्स की बात करें तो ये एक पेयर में होते हैं, मतलब दो होते हैं, और ये जो अपर जो, जो होता है उसके दोनों तरफ प्रेजेंट होते हैं एक एक। और ये पॉइजन ग्लैंड्स होते हैं, ये क्या होते हैं, मॉडिफाइड सलाइवरी ग्लैंड्स ही होते हैं। ये क्या होते हैं, पॉइजन ग्लैंड्स क्या होते हैं, मॉडिफाइड सलाइवरी ग्लैंड्स ही होते हैं। वो लेबियल भी हो सकते हैं या फिर पैरोटिड ग्लैंड्स भी हो सकते हैं। और जो पॉइजन ग्लैंड्स होते हैं वो छोटे होते हैं और ओवल शेप के होते हैं जो सी स्नेक्स होते हैं उनमें। और जो वाइपर्स होते हैं उनमें जो पॉइजन ग्लैंड्स होते हैं वो लार्ज होते हैं और ट्यूबुलर होते हैं, उनमें ट्यूब्स प्रेजेंट होती हैं। और जो पॉइजन ग्लैंड्स होते हैं वो लिगामेंट्स के हेल्प से हेल्ड रहते हैं। इनमें दो लिगामेंट प्रेजेंट होते हैं, एक तो एंटीरियर लिगामेंट होता है और एक पोस्टीरियर लिगामेंट होता है। जो एंटीरियर लिगामेंट होते हैं वो क्या करता है, जो पॉइजन ग्लैंड होते हैं उनको मैक्सिला से अटैच करके रखता है। और जो पोस्टीरियर ग्लैंड, पोस्टीरियर लिगामेंट होता है वो क्या करता है, ग्लैंड्स को क्वाड्रेट से अटैच करके रखता है। फिर ये जो पॉइजन ग्लैंड्स होते हैं वो एक कॉन्स्ट्रिक्टर मसल से कवर्ड है, रहते हैं, जो, जो कि क्या होते हैं, फैन शेप्ड होते हैं। और इन कॉन्स्ट्रिक्टर मसल को अपन क्या बोलते हैं, मैसेटर या टेम्पोरल मसल बोलते हैं। फिर जब ये पॉइजन ग्लैंड्स जब बाइट, स्नेक बाइट करता है तो इन पॉइजन ग्लैंड्स में स्ट्रेचिंग होती है और उससे जो पॉइजन ग्लैंड, ग्लैंड्स में जो पॉइजन भरा हुआ होता है वो नी-, वो रिलीज़ होता है और पॉइजन डक्ट्स में आ जाता है। फिर पॉइजन ग्लैंड्स के बाद में पॉइजन डक्ट्स की बात करें तो ये जो पॉइजन डक्ट्स होती हैं वो पॉइजन ग्लैंड से शुरू होती हैं और जो फैंग होता है उसके बेस पे जाके खुलती है कैनाल के थ्रू। फिर फैंग्स की बात करें तो ये क्या होते हैं, पॉइजनस टीथ होते हैं और दो टीथ होते हैं। अपन देखते हैं जब भी कोई पॉइजनस स्नेक काटता है तो मूवीज़ वगैरह में अपन ने देखा है वहाँ क्या होते हैं, ये दो निशान होते हैं। तो ये दो निशान काहे के होते हैं, जो उसमें जो पॉइजनस टीथ होते हैं जिनको अपन क्या बोलते हैं, फैंग्स बोलते हैं, तो ये दो निशान उसके होते हैं। और जो नॉन पॉइजनस स्नैक होते हैं, स्नेक होते हैं वो अगर बाइट करते हैं तो उनकी बाइटिंग का स्किन पे ऐसे इक्वल टीथ्स होते हैं उनमें। फैंग्स क्या होते हैं, ये दो अलग ही टीथ होते हैं और जो ब-, नॉन पॉइजनस स्नेक होते हैं उनमें इक्वल टीथ होते हैं, तो वो काटते हैं तो ऐसे निशान बनता है स्किन पे। और जो पॉइजनस स्नेक काटते हैं तो वो उनमें क्या प्रेजेंट होते हैं, फैंग्स प्रेजेंट होते हैं, तो ऐसे दो फैंग्स के निशान छोड़ते हैं वो। और फैंग्स क्या होते हैं, पॉइजनस टीथ होते हैं और ये क्या होते हैं, मैक्सिलरी टीथ ही होते हैं। और इनका काम क्या होता है, ये पॉइजन को इंजेक्ट करते हैं बॉडी में। और ये फैंग्स जब कभी लोस्ट हो जाते हैं तो ये वापस रिप्लेस भी हो जाते हैं, क्योंकि कुछ रिजर्व फैंग्स प्रेजेंट होते हैं तो उनसे ये क्या हो जाते हैं, रिप्लेस हो जाते हैं।
नेक्स्ट फैंग्स के टाइप्स की बात करें तो तीन तरह के फैंग्स होते हैं, सोलेनोग्लाइफस होता है, प्रोटेरोग्लाइफस होता है और ऑफिस्थोग्लाइफस होता है। जो सोलेनोग्लाइफस फैंग्स होते हैं वो वाइपर और रेटल स्नेक में प्रेजेंट होते हैं और ये जो फैंग्स होते हैं वो क्या होते हैं, फोल्डेबल होते हैं, फोल्ड हो सकते हैं और माउथ में उसके ऊपर जो माउथ में जो उसकी कैविटी होती है वहाँ ऊपर क्या होते हैं, ये चिपक सकते हैं। और इनमें जो पॉइजन कैनाल होती है वो क्या होती है, होलो होती है और वो इनेमल से लाइंड होती है। फिर नेक्स्ट जो है प्रोटेरोग्लाइफस, ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, जो कोबरा होता है, क्रेट्स होते हैं, कोरल स्नेक होते हैं और जो सी स्नेक होते हैं उनमें प्रोटेरोग्लाइफस फैंग्स प्रेजेंट होते हैं। और ये जो फैंग्स होते हैं वो छोटे होते हैं और ये परमानेंटली इरेक्ट होते हैं। ये क्या, ये क्या होते हैं, परमानेंटली इरेक्ट होते हैं, ये फोल्ड नहीं हो सकते। और इनमें जो ग्रूव होता है, जो कैनाल होती है वो, वो कहाँ प्रेजेंट होती है, एंटीरियर साइड में प्रेजेंट होती है। फिर नेक्स्ट जो ऑफिस्थोग्लाइफस फैंग्स होते हैं वो कॉल्यूब्राइडी फैमिली में प्रेजेंट होते हैं। इनमें भी जो फैंग्स होते हैं वो छोटे होते हैं और यहाँ पे जो ग्रूव होती है वो पोस्टीरियर साइड पे प्रेजेंट होती है। और प्रोटेरोग्लाइफस में अपन ने देखा था जो ग्रूव होती है वो एंटीरियर साइड पे प्रेजेंट होती है। स्नेक वेनम की बात करें तो जो स्नेक का पॉइजन होता है उसको क्या बोलते हैं, स्नेक वेनम बोलते हैं। ये दो तरह का होता है, एक तो न्यूरोटॉक्सिक होता है और एक हीमोटॉक्सिक होता है। जो न्यूरोटॉक्सिक होता है वो कहाँ प्रेजेंट होता है, कोबरा में प्रेजेंट होता है, क्रेट में प्रेजेंट होता है और जो सी स्नेक्स होते हैं वहाँ प्रेजेंट होता है। और हीमोटॉक्सिक कहाँ प्रेजेंट होता है, वाइपर में प्रेजेंट होता है। तो जो हीमोटॉक्सिक होगा वो वाइपर में होगा और उसके अलावा जितने भी स्नेक्स होते हैं उनमें क्या होता है, न्यूरोटॉक्सिक होता है। और ये जो न्यूरोटॉक्सिक वेनम होता है इसमें जो डेथ होती है वो किसकी वजह से होती है, अस्फिक्सेशन की वजह से होती है, क्योंकि यहाँ पे जो रेस्पिरेटरी मसल्स होते हैं उनमें पैरालिसिस हो जाता है, उसकी वजह से जो पेशेंट होता है जिसको स्नेक बाइट करता है वो क्या करता है, उसकी साँसें रुक जाती हैं, क्योंकि जो रेस्पिरेटरी मसल्स होती हैं उनमें रेस्पिरेशन नहीं होता। फिर ये जो हीमोटॉक्सिक होता है इसमें क्या होता है, जो टिश्यूज़ होती हैं उनमें डिस्ट्रक्शन हो जाता है और इंटरनल ब्लीडिंग होती है जिसको अपन क्या बोलते हैं, हेमरेज बोलते हैं। और ये सर्कुलेटरी और नर्वस सिस्टम को इफेक्ट करता है। और यहाँ पे जो डेथ होती है वो किसकी वजह से होती है, एक्स्ट्रा ब्लीडिंग हो जाती है उसकी वजह से। और जो वे-, वेजोमोटर सेंटर प्रेजेंट होते हैं उनमें क्या हो जाता है, पैरालिसिस हो जाता है। फैंग के स्ट्रक्चर की बात करें तो फैंग में क्या होता है, एक इनटेक अपर्चर होता है जहाँ पे जो पॉइजन ग्लैंड होती है वो आके पॉइजन को यहाँ क्या करती है, छोड़ती है। फिर इनटेक अपर्चर से ये, ये क्या होती है, यहाँ पे पॉइजन कैनाल होती है, पॉइज-, पॉइजन कैनाल या पॉइजन ग्रूव होती है। और ये यहाँ इनटेक अपर्चर से पॉइजन, पॉइजन कैनाल में आता है। फिर यहाँ पे ये जो फैंग्स होते हैं ये क्या करते हैं, यहाँ पे डिस्चार्ज अपर्चर होता है, तो इस डिस्चार्ज अपर्चर से ये जिसको काटते हैं उसकी बॉडी में ये क्या कर देते हैं, उस पॉइजन को रिलीज़ कर देते हैं।
फिर ये जो फैंग होता है ये एनेमल से कवर्ड रहता है, यहाँ डेंटाइन भी प्रेजेंट होता है और एक पल्प कैविटी भी प्रेजेंट होती है। फिर अपन ने देखा कुछ जो, अ, स्नेक्स होते हैं उनमें जो फैंग्स होते हैं वो क्या होते हैं, फोल्डेबल होते हैं। तो ये जब फोल्ड होता है तो ये क्या होती है, ये यहाँ पे ये पल्प कैविटी प्रेजेंट होती है और ये क्या होती है, पॉइजन कैनाल होती है। फिर अपन इसकी बात करें ग्रूव्ड फैंग की, तो ये क्या होता है, यहाँ इंटेक अपर्चर होता है, ये क्या होता है, डिस्चार्ज अपर्चर होता है और ये पॉइजन, पॉइजन ग्रूव या कैनाल प्रेजेंट होती है जिसके थ्रू ये पॉइजन यहाँ इंटेक अपर्चर से डिस्चार्ज अपर्चर तक, अपर्चर तक पहुँचता है और फिर डिस्चार्ज अपर्चर से ये जो किसी की बॉडी होती है जिसको काटता है स्नेक उसकी बॉडी में पॉइजन रिलीज़ कर देता है।